हलो गईज, आप सभी सात्यों का स्वागत है, आपके अपनी यीटूब चैनल टॉपर सिंट पर तो आप सभी लोगों को पता है कि कल सुप्रिम कोट में एक ओडर आता है और जिसमें ये कहा जाता है कि जो एनायोस जेलेट के जो छात्र हैं या जो एनायोस जेलेट के जो प्रिसिक्चू हैं उन लोगों को जो है किसी भी सिक्षक भरती से उनको बाहर किया जाता है वो लोग सीर्फ और सीर्फ वहीं पढ़ा सकते हैं जहां पर वो लोग पढ़ा रहें ये चीज जो है कल सुप्रिम कोड ने बता दिया हलाकि इसकी हार की वज़ा क्या रही है क्या आगे अभी और भी रास्ता है क्या एनाउस डिरेट फिर से वैलिड हो सकता है क्या जो है Supreme Court अपना order बदल सकता है तो आज की इस वीडियो में हम लोग इन सभी चीजों पर बात करेंगे तो अगर आप लोग चैनल पर नहें तो प्लीज सबसे पहले आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए बेल आइकन को आप जरूर दबा दीजिए जिससे आपको इसी प्रकार की real और authentic update आपको मिलती रहे तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को कल आप लोग ने order देखा पूरे 38 पेज का order है और उस order में सिर्फ एक ही चीज की जिक्र किया गया और वो था 18 महीने का course Supreme Court ने अपने order में सीधा सीधा यही कहा है कि ये जो course है वो 18 महीने का course है और NCTE ने जो अपने gadget में बताया है जो सिक्षा नियमा अली में जो पताया है उसमें ये जिक्र किया गया है कि किसी भी सिक्षक भरती के लिए कम से कम 2 साल का डिप्लोमा होना चाहिए लेकिन जो NIOS जेलेट का जो course है वो मात्र 18 महीने का है उन्होंने पतना उचन्याले में जो high court में जो यहाँ पर आपको पता है order आया था जो NIOS जेलेट के favor में आया था जिसमें NIOS जेलेट को किसी भी सिक्षक भरती के लिए मानने किया गया था तो इन्होंने पतना high court को भी अच्छे तरीके से जो इन्होंने लताड़ा है अपने तरफ से इन्होंने ये कहा कि आप बिना कुछ सोचे समझें आप ऐसा आदेश कैसे दे सकते थे जब आपको ये पता था कि 18 महीने का कोर्स है तो आपने जो है NIOS जेलेट को उसको 18 महीने के कोर्स को 24 महीने के कोर्स के बराबर आपने क्यू कर दिया उन्होंने पतना high court पर तंज कसा दूसरा उन्होंने जो है NCT को भी थोड़ा सा लताड़ा उन्होंने ये कहा कि जब आपने कोई भी ऐसा अभी आपने गजट नहीं जारी किया है कि जिसमें आपने ये कहा हो कि कि किसी भी सिक्षक भरती के लिए हम 18 महीने को भी अलाउड कर रहे है आपने एक तरफ ये कह रखा है कि हम 24 महीने के कोर्स को अलाउड करेंगे पॉइंट में और हर जगा पॉइंट पर यही है देखो इन्होंने क्या किया कि जो मेन रिट थी उसको इन्होंने जो है डिस्मिस कर दिया है आपको पता होना चाहिए कि पतना सबसे पहले जो आदेश आता है वो पतना हाई कोट से आता है पतना हाई कोट में एनावस को जीत म से वह उसको भोग रहे हैं। यहां पर मैं आपको बता दूं। ये तो हो गया उनकी हार की बजा अब बात करते हैं कि इसमें और कौन-कौन से चीजें हो सकती है क्या आगे अनाउस जेलेट वैलिड हो सकता है या नहीं वैलिड हो सकता है तो देखो इसके दो काम अगर हो सकते हैं तो अनाउस जेलेट दुबारा वैलिड हो सकता है नमबर ए सुनाया इनी की बेंच में जाएगा और अपने फैसले को वो क्यों पलटेंगे भाई जाहिर सी बात है तो वो चीज तो बिल्कुल रद्ध हो जाएगी रिवी पेटीसन से कुछ नहीं होने वाला है हाँ कोई पांच जो है जैसे मालों किसी की नौकरी प्रभावित होती है माल NCT को ये गजट निकाल दे और NCT गजट निकाल कर ये कह दे कि हाँ भाई ठीक है हम 18 महीने को भी अब सिक्षक भरती में अलाओ कर रहे है जैसे आपको होता ने बिसिष्ट बीटीसी वाले बिसिष्ट बीएड वाले जो एक साल वाले हैं उन लोगों को भी अलाओ किया गया है तो उसी तरीके से अगर एनाउस जेलेट का कालम उसमें जोड़ दे अपने गजट में और ये कहते हैं कि एनाउस जेलेट को भी हम किसी भी सिक्षक भरती के लिए अलाओ करते हैं तो आप लोग बच सकते हो हलाकि ये सब करवाना आसान नहीं इसमें बहुत मेहनत लगेगा एनसी टी को गजट में अपना एनाउस जेलेट का जिक्र करवाना उसको डलवाना फिर पाँच बेंच में जाकर वहां से ओर्डर को पलटवाना ये छोटी मोटी काम नहीं बहुत बड़ा काम है लेकिन मैं यही कहरा हूँ कि असंभव भी नहीं है ठीक है अगर आप मेहनत क देते हैं उनके अध्यक्ष को अपडेट देते हैं जो भी हैं अगर लोग मुझसे कोई हल्प मांगते हैं या कुछ भी चीज़े हैं तो मैं आपको इस चैनल के मादम से हल्प करने की जरूर कोसिज करूंगा ठीक है बाकि बहुत सारे लोग कल से ही आ रहे हैं मेरे वीडिय किया हुआ हूँ मैं बेड भी किया हूँ मैं रेगुलर डेलेड भी किया हूँ मैं सब कुछ किया हूँ आप लोग को जो लगता है लगिए बस यही है कि भाई जिसके साथ गलत होता है मैं उसके साथ इस्टेंड करता हूँ मैं उसके साथ हमेशा खड़ा रहता हूँ फिर चाहे वो B8 हो, चाहे वो D8 हो, या किसके साथ भी गलत होगा, तब भी हम उनके साथ रेंगे, बाकी आप लोगो जो मन में आया आप कहिए, बाकी एनाउस डिरेट के साथ मैं अभी भी हूँ, पहले भी था, अगर कोई जरूरत होती है नाउस डिरेट कंडिरेट को, तो मैं उनकी हेल्प जरूर करूँगा, बाकी आप चैनल पर नहीं हैं, तो प्लीज सब्सक्राइब कर लिजिए, बेल आइकन को आप जरूर दबा दीजिए, जैहिल, जैभारा,